19 नवंबर, शुक्रवारी महाकार्तिक पूर्णिमा चंद्र ग्रहण बना दिव्य और दुर्लभ संयोग। Tulsi जी पर चढ़ाते यह एक चीज, हर कष्ट दूर करेंगे भगवान विष्णु। घर में आएगी सुख समृद्धि और शांति। और भूलकर भी ना करें ये सात काम। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा का हमारे धर्म शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। मान्यताओं के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा पर जो भी जप, तप, स्नान, दान किए जाते हैं, उनका अन्य पूर्णिमा की तुलना में कई गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। और इस बार की कार्तिक पूर्णिमा और भी ज्यादा खास है, क्योंकि इस कार्तिक पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। यह इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होगा। यह चंद्र ग्रहण भारत के समय के अनुसार 19 नवंबर को सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट पर शुरू होगा और शाम पाँच बजकर तैतीस मिनट पर समाप्त होगा। वैसे तो यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा और इसके सूतक मान्य नहीं होंगे, लेकिन शास्त्रों के अनुसार चंद्र ग्रहण के समय जो भी पूजा की जाती है उसका एक लाख गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। और इस कार्तिक पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण के साथ ही स्वास्थ्य सिद्धि योग भी बन रहा है। साथ ही इस बार कार्तिक पूर्णिमा शुक्रवार के दिन है। पूर्णिमा तिथि माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है और शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है, इसलिए शुक्रवार के दिन कार्तिक पूर्णिमा आने से इसका महत्व कई गुना अधिक बढ़ गया है। इसलिए इस कार्तिक पूर्णिमा पर भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रसन्न करने के लिए जो पूजा की जाएगी उसका कई गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होगा। कार्तिक पूर्णिमा पर भगवान लक्ष्मी नारायण का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। मान्यता है जिन पर इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा हो जाती है, उनके जीवन के बड़ी से बड़ी परेशानी भी पल भर में दूर हो जाती है। दोस्तों, भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त करने के लिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन Tulsi माँ का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। Tulsi जी को माँ लक्ष्मी का रूप माना जाता है। शुक्रवारी महाकार्तिक पूर्णिमा पर भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए Tulsi जी का पूजन अवश्य ही करें। मान्यताओं के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा पर Tulsi जी का पूजन करने से उसका सौ गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। जो भक्त इस दिन Tulsi जी के सामने दीपक जलाते हैं, भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और घर से दरिद्रता दूर हो जाती है। शास्त्रों के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा पर भगवान विष्णु को Tulsi का पत्ता अर्पित करने मात्र से ही मनुष्य के जन्म जन्मांतर के पापों का नाश हो जाता है और दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन स्नान करने का विशेष महत्व होता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु जल में वास करते हैं और इस दिन पवित्र नदी में स्नान करने से भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होती है और कष्टों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, अगर आप पवित्र नदी में स्नान ना कर सके तो अपने घर पर ही स्नान के जल में गंगा जल या पवित्र नदी का जल मिलाकर उससे स्नान अवश्य ही करें और स्नान करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहें। कार्तिक पूर्णिमा पर दान करने का भी विशेष महत्व होता है। मान्यताओं के अनुसार इस दिन अन्न दान करने से घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है। इस दिन व्रत रखने का भी विधान है। मान्यताओं के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा का व्रत करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, पूर्णिमा पर भगवान विष्णु जी का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। पूर्णिमा पर भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करने के लिए तुलसी जी का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। तुलसी जी का पूजन करने से भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है और भगवान विष्णु अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं। आज के दिन तुलसी जी का पूजन करने से घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। घर में जो लड़ाई झगड़े होते हैं वह भी खत्म हो जाते हैं। घर में प्रेम और शांति का माहौल बना रहता है। परिवार के सदस्यों को प्रत्येक क्षेत्र में सफलता मिलती है और बिगड़े काम भी बनने लगते हैं। इसलिए आज के इस शुभ संयोग पर तुलसी जी का पूजन अवश्य ही करें। तुलसी जी का पूजन करने के लिए संध्या काल के समय मुंह हाथ पैर अच्छी तरह से धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद अपने मंदिर में एक दिया जलाएं और रोजाना की तरह भगवान जी की आरती करें। आरती करने के बाद आप थोड़ा सा शुद्ध घी लें। इस घी में आप थोड़ी सी साफ पिसी हुई हल्दी मिलाएं और घी को पीले रंग का कर लें। अब इस घी को आप दिए में भर दें। अब दिए में आप एक रुई की बाती लगाएं। दोस्तों, दो तरह की बाती दिए में लगाई जाती हैं, एक खड़ी हुई जो बाती सीधी रहती है और एक लेटी हुई। अगर आप खड़ी हुई बाती बना सकते हैं तो वह बाती बनाकर आप दिए में लगाएं। अगर खड़ी बाती नहीं बना सकते तो आप लेटी हुई बाती बनाएं और वह दिए में लगाएं। लेकिन ध्यान रखें, जब आप दिया तुलसी जी के पास रखें तो उस बाती का मुख पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए, यानी कि या तो बाती सीधी हो या फिर पूर्व दिशा की तरफ हो।
दिया रखने के बाद अब आप दिए को तुलसी जी के सामने जलाएं और दिए के साथ एक सुगंधित धूपबत्ती भी अवश्य ही जलाएं। माना जाता है कि पूजन के दौरान जितनी सुगंध वातावरण में होती है, उतना ही हमारा जीवन भी खुशियों से महक उठता है। इसलिए भगवान जी का पूजन करते समय हमेशा सुगंधित धूपबत्ती अवश्य ही जलानी चाहिए। दिया जलाने के बाद आप एक कौड़ी लें, लेकिन ध्यान रखें कौड़ी में छेद नहीं होना चाहिए। आपको साबुत कौड़ी लेनी है। अब इस कौड़ी को पानी से अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें। इसके बाद इस कौड़ी को आप तुलसी जी के पास मिट्टी में दबा दें। दोस्तों, कौड़ी माँ लक्ष्मी को अति प्रिय है और तुलसी जी को माँ लक्ष्मी जी का ही रूप माना जाता है। आज की रात तुलसी जी के पास कौड़ी रखने से माँ लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। माँ लक्ष्मी जी के साथ साथ भगवान विष्णु जी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। माना जाता है कि जिस स्थान पर कौड़ी होती है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है और जिस जगह माँ लक्ष्मी का वास होता है वहाँ भगवान विष्णु जी भी निवास करते हैं। अब आप तुलसी जी को प्रणाम करें, भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। इसके पश्चात भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार जाप करें। फिर जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी का भी 21 बार जाप करें। दोस्तों, ध्यान रखें, तुलसी जी का पूजन हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ मुख करके ही करना चाहिए। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप तुलसी जी की आरती करें। आपको तुलसी जी की आरती ना आती हो तो आप भगवान श्री हरि विष्णु जी की भी आरती कर सकते हैं। आरती करने के पश्चात अब आप तुलसी जी की ग्यारह परिक्रमा करें। परिक्रमा आपको क्लॉकवाइज करनी है, जिस तरह से घड़ी की सुइयां घूमती हैं, यानी कि दाएं से बाएं की तरफ, राइट से लेफ्ट की तरफ घूमते हुए आपको परिक्रमा करनी है। परिक्रमा करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहें। परिक्रमा करने के पश्चात आप तुलसी माँ को प्रणाम करें, भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगें। फिर अपने घर की सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। जो भी समस्या है वह आप भगवान जी के समक्ष कहें और उनसे अपनी कष्टों को, समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। आज के दिन इस तरह तुलसी जी का पूजन करने से घर में सुख समृद्धि और शांति आती है।
Tulsi जी की पौधे की जड़ में सभी तीर्थ, मध्य भाग तना में सभी देवी देवता और ऊपरी शाखाओं में सभी वेद स्थित हैं। तुलसी जी का पूजन करने से भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी के साथ साथ सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है और तीर्थ में पूजा करने के बराबर पुण्य फल प्राप्त होता है। तुलसी जी का दर्शन पापनाशक समझा जाता है और इनके पूजन को मोक्षदायक कहा गया है। पद्म पुराण में उल्लिखित है कि जहाँ भी तुलसी जी का पूजन होता है, वहाँ त्रिदेव ब्रह्मा, विष्णु, महेश सदैव निवास करते हैं। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि आज की रात इस तरह तुलसी जी के पास कौड़ी रखने से धन संबंधी समस्याएं माँ लक्ष्मी जी की कृपा से दूर हो जाती हैं। अचानक ही धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं और धन का लाभ होता है। दोस्तों, ध्यान रखें, अगर आप अपने घर में ही तुलसी जी का इस तरह पूजन कर रहे हैं तो आप कौड़ी को तुलसी जी के पास ही रखा रहने दें। और अगर आप अपने घर से बाहर जाकर कहीं मंदिर में या किसी और के घर जाकर इस तरह तुलसी जी का पूजन कर रहे हैं तो अगले दिन सुबह आप तुलसी जी की मिट्टी के साथ इस कौड़ी को अपने घर ले आएं और लाल कपड़े में बांधकर इस कौड़ी को आप अपने धन रखने के स्थान पर या फिर अपने मंदिर में रख दें। ऐसा करने से आपको धन का लाभ होगा और धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी। इसके साथ ही दोस्तों ध्यान रखें कि पवित्र स्थान पर लगी हुई तुलसी जी का ही पूजन करें। तुलसी जी का पूजन करते समय आप चप्पल ना पहनें। महिलाएं पीरियड के दौरान तुलसी जी का पूजन ना करें और संध्या काल के बाद तुलसी जी का पूजन तो कर सकते हैं, लेकिन भूल कर भी तुलसी जी को स्पर्श ना करें। इस तरह आप तुलसी जी का पूजन संध्या काल से रात्रि में किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन तुलसी जी को स्पर्श ना करें और ना ही संध्या काल के बाद तुलसी जी को जल अर्पित करें। तुलसी जी का पूजन कभी काले रंग के वस्त्र पहनकर भी नहीं करना चाहिए। तुलसी जी सुख समृद्धि और सौभाग्य देने वाली हैं, इसलिए तुलसी जी का पूजन हमेशा शुभ रंग के कपड़े पहनकर ही करने चाहिए। और अगर आपके घर में तुलसी जी ऐसे स्थान पर हो जहां पर आप चारों तरफ तुलसी जी की परिक्रमा ना कर पाए, तो मंत्र का जाप करने के पश्चात तुलसी जी का स्मरण करते हुए अपने स्थान पर ही खड़े होकर आप ग्यारह बार गोल घूमकर परिक्रमा करें, जैसे भगवान सूर्य नारायण की परिक्रमा करी जाती है।
दोस्तों, Tulsi जी के पूजन के दौरान इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें और आज के इस शुभ संयोग पर Tulsi जी का पूजन अवश्य ही करें, जिससे आपके ऊपर सदैव Tulsi माँ के साथ साथ भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की भी कृपा बनी रहे। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.